Samsung Galaxy A55 का render image पहले ही leak हो चुका है और इस फ़ोन को geeckbanch पर भी ऑलरेडी देखा जा चुका है, लेकिन अब ना इस फ़ोन को ब्लूटूथ एस I जी सर्टिफिकेशन पर भी देखा गया है। और तो और इस फ़ोन को टी यू बी सर्टिफिकेशन भी मिल चुका है, जिससे इसके चार्जिंग स्पीड के बारे में पता चलता है और geekbench से एंड्रॉयड वर्जन, प्रोसेसर और रैम के बारे में पता चलता है। ऑलरेडी इसका सारा ही स्पेसिफिकेशन और launch date वगैरह पता चल चुका है। तो इस वाले वीडियो में मैं आपको इस फ़ोन के बारे में सब कुछ बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग इसके लुक और डिज़ाइन से शुरुआत करते हैं और इस render image से इसके लुक और डिज़ाइन के बारे में पूरी तरह से क्लियर हो जाता है। इसका जो लुक है वो पिछला A54 की तरह ही सेम होने वाला है। बैक में तीन कैमरा का सेटअप होगा, प्लास्टिक का फ्रेम होगा और सेम पिछला बार की तरह ही फ्रंट और बैक दोनों साइड में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी मिलेगा। और इस रेंडर से पता चलता है ये फ्लैट होने वाला है। और सेम पिछला बार की तरह ही डुअल स्टीरियो स्पीकर, I P sixty seven का रेटिंग भी होगा और माइक्रो एस डी कार्ड भी लगाने का ऑप्शन मिल सकता है। और हाँ, सेम पिछला बार की तरह ही थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक नहीं मिलेगा। इसका डिज़ाइन सेम A54 की तरह ही होगा, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया गया है और डिज़ाइन इसका अच्छा है। अब इसके डिस्प्ले पार्ट पर आते हैं और यहाँ पर सैमसंग ने चेंज किया है। पिछला बार 6.4 इंच का मिला था, इस बार इसका साइज 6.5 इंच होगा, जो कि फुल एच डी प्लस एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगा। ये सब तो सेम है, बस इसका साइज ही थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन होगा, एच डी आर टेन वगैरह का सपोर्ट भी होगा। पिछला बार हज़ार नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिला था, इस बार आपको शायद थोड़ा सा ज़्यादा मिल सकता है। और हाँ, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर को कैसे भूल सकते हैं, ये भी देखने के लिए मिलेगा। और इसके डिस्प्ले के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। इस बार भी एकदम बेस्ट डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा और सैमसंग के डिस्प्ले यूजुअली अच्छे ही होते हैं। जिस तरीके से A54 का एकदम मस्त था ना, उसी तरीके से इसका भी एकदम मस्त होने वाला है। मूवी वगैरह देखने में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, एकदम बेस्ट एक्सपीरियंस होगा। अब हम लोग इसके प्रोसेसर पार्ट पर आते हैं। तो जो geekbench लिस्ट हुआ था ना, उसका क्लॉक स्पीड वगैरह को देखने के बाद लोगों का कहना है कि इसमें एक्सिनोस का 1480 वाला प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा। अभी तक नहीं पता ये कितना एन एम फैब्रिकेशन प्रोसेस के साथ आएगा, इसका एन टू टू स्कोर क्या है। इसका जी पी यू ना ए एम डी के आर डी एन ए टू पर बेस्ड है, जिसका नाम है एक्सक्लिप्स 530। और इस जी पी यू के बारे में मुझे नहीं पता कि पिछला वाला से कितना ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इतना मान लो कि पिछला बार का जी पी यू से इसका जी पी यू अच्छा है, मतलब गेमिंग पिछला बार से ज़्यादा अच्छा ये प्रोसेसर करवा देगा। इसके geekbench से पता चलता है इसमें एंड्रॉयड 14 होगा और जब एंड्रॉयड 14 मिल रहा है तो वन यू आई होगा और ना इस फ़ोन का बेस वेरिएंट आठ जी बी रैम से स्टार्ट होगा। और आपको भी पता है इस फ़ोन में चार साल का एंड्रॉयड अपडेट मिलेगा, यानी फोर्टीन के साथ आएगा तो आप एटीन तक अपग्रेड कर पाओगे। और इसके साथ ही पाँच साल का सिक्योरिटी अपडेट, यानी सैमसंग आपका साथ पाँच साल तक नहीं छोड़ेगा। लेकिन एस ट्वेंटी अल्ट्रा में सात साल का एंड्रॉयड अपडेट मिल रहा है, इसलिए इस बार शायद सैमसंग इसमें भी पाँच या फिर छः साल का एंड्रॉयड अपडेट दे दे तो और अच्छा मज़ा, मतलब और मज़ा आएगा। अब इसके कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल सकता है जिसमें ओ I S होगा, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल का माइक्रो, और इसके सेल्फी के लिए 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। फोर के थर्टी एफ पी एस पर इसके फ्रंट और बैक दोनों से वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकेगा। और सैमसंग के जितने भी फीचर्स होते हैं वो सारा कुछ तो इसमें देखने के लिए मिलेगा ही, जैसे कि सिंगल टेक हुआ, और वीडियो में काफ़ी अच्छा फीचर सैमसंग देता है। वीडियो करते करते ही आप इसके फ्रंट कैमरा में भी स्विच कर सकते हो और इसके बैक कैमरा में भी स्विच कर सकते हो। और इसके गैलरी में एक काफ़ी अच्छा फीचर्स होता है सब्जेक्ट इरेजर करके, यानी फ़ोटो खींचने के बाद आप किसी आदमी को या फिर कोई सामान है उसको अगर इरेज करना चाहो तो आप बाद में भी इरेज कर सकते हो। इसका कैमरा भी सेम ए फिफ्टी फोर की तरह ही काफ़ी अच्छा होगा और सैमसंग के कैमरा यूजुअली अच्छे ही होते हैं, एकदम बेस्ट तो नहीं बोल सकते, लेकिन जब आप उसे फ़ोटो या फिर वीडियो खींचोगे ना तो आप डिसअपॉइंट नहीं होगे, काफ़ी अच्छा कैमरा सेटअप मिलता है। अब बैटरी पार्ट पर आते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी और 25 वाट का चार्जिंग स्पीड मिलेगा। इस फ़ोन का जो टी यू बी सर्टिफिकेशन है ना, वहाँ से कंफर्म हो जाता है कि इसमें 25 वाट का चार्जिंग स्पीड देखने के लिए मिलेगा। लेकिन हाँ, बॉक्स में चार्जर नहीं होगा, वो अलग से लेना पड़ेगा। इसका प्राइस ना चालीस हज़ार के आसपास हो सकता है। और मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि ए थर्टी फोर का launch date अप्रैल के महीने में हो सकता है। तो आपको भी पता है ए थर्टी, ए थर्टी सीरीज़ और ए फिफ्टी सीरीज़ दोनों साथ साथ में ही लॉन्च होते हैं, इसीलिए इसका launch date भी आप अप्रैल मान सकते हो। तो मैं आशा करता हूं कि आपको इस फ़ोन के बारे में आइडिया लग गया, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, और किसी दूसरे वाले वीडियो मिलते हैं सभी को। बाय।